एक बार राजा कृष्ण देव राय की दर्बार में एक महान विद्वान आया उसने वहाँ दर्बार में उपस्तित सभी विद्वानों को चुनोती दी कि भई पूरे विश्व में उसके समान कोई भी बुद्धिमान वे विद्वान नहीं है उसने दर्बार में उफस्चित सभी दर्बारियों से ये कहा कि यदि उनमें से कोई चाहे तो उसके साथ किसी भी विशे पर वाद विवाद और शास्त्रार्थ कर सकता है परन्तु कोई भी दर्बारी उसके वाद विवाद करने का साहस ने कर सका इसी बीच राज पुरोहित तथाचारे ने उनकी चुनोती को स्विकार कर लिया और भई चुनोती स्विकार तो कर ली लेकिन बाद में तथाचारे को पच्ताना पड़ा पूरे दर्बार के बीच तथाचारे हसी का फात्र बन कर रह गए राजा देवराय भी बड़ी ही चिंता में और दुविधा में डूब गए अब भई उनका शस्त्र जो की उनका प्रम्हास्त्र है यानि की हमारे पंडित रामा कृष्णा अब भई राजा ने दर्बारियों को अपने सैनिकों को आदेश दिया कि पंडित रामा कृष्णा को जल्द सिद जल्द दर्बार में उपस्तित होने का निमंत्रन दे दिया जाए राजा के आदेश पर रामा दर्बार में आये और महराज को निश्चिन्त होने के लिए कहा पंडित रामकृष्णा ने विद्वान की चुनोती को स्विकार कर लिया और इसी बीच चुनोती का दिन भी तै कर लिया गया भई दिवस बीते, रात्री बीती और मुकाबले का दिन भी आ गया और मुकाबले के दिन पंडित रामकृष्णा पूर्णत एक विद्वान पंडित के रूप में दर्बार में उपस्तित हुए उन्होंने अपने हाथ में एक बड़ा सा गठर ले रखा था जो देखने में भारी पुस्तकों के गठर के समान लग रहा था और शीग्र ही वो विद्वान भी दारबार में आकर तेनाली रामा के सामने बैठ गया रामा ने जुक कर महराज कृष्ण देवराय को प्रणाम किया और गठर को अपने और विद्वान के बीच में रख दिया तत्पश्चात दोनों वाद विवाद के लिए बैठ गए राजा समझ गए थे कि पंडित का रूप धरे तेनाली रामा के मस्तिश्क में अवश्य ही कोई योजना चल रही होगी इसलिए वे पूरी तरह आश्वस्त नजर आ रहे हैं अब राजा के आदेश पर वाद विवाद आरंब कर दिया गया पंडित के रूप में तेनाली राम पहले अपने स्थान पर खड़े होकर बोले विद्वान महाशे मैंने आपकी विशे में बहुत कुछ सुना है आप जिसे महान विद्वान के लिए मैं एक महान तथा महत्वपूर्ण पुस्तक लाया हूँ जिस पर हम लोग वाद विवाद करेंगे महाशे, कृप्या मुझे इस पुस्तक का नाम बताईए, विद्वान ने कहा तेनाली राम बोले, विद्वान महाशे, पुस्तक का नाम है तिलक्षता महिशा बंधन विद्वान चकित हो गया विद्वान ने अपने पूरे जीवन में इस तरह की पुस्तक का ना तो नाम सुना था ना कहीं पड़ी थी इसलिए विद्वान घबरा गया और सोचने लगा कि भई ऐसे पुस्तक जिसके विशे में ना तो आज तक उसने कभी बढ़ा है और ना ही कभी सुना है कैसे उससे वाद विवाद करेगा लेकिन फिर भी वह बोला अरे यह तो बहुती उच्च कोटी की पुस्तक है इस पर वाद विवाद करने में बहुती आनन्द आएगा परंतु आज विवाद रहने दिया जाए क्योंकि मैं इस पुस्तक के महत्वपूर्ण तत्यों को भूल गया हूँ इसलिए में कल प्राते स्वस्थ वैस्वच मस्तिश्क के साथ हम दोनों वाद विवाद करेंगे तेनाली राम के नुसार वह विद्वान तो आज के वाद विवाद के लिए पिछले कई दिनों से प्रतिक्षा कर रहा था परन्तु अतिती की इच्छा का ध्यान रखना तेनाली राम का करतव्य था इसलिए वह सरलता से मान गया लेकिन वाद विवाद में हारने सकी भई से विद्वान नगर छोड़ कर भाग गया और अगले ही दिन प्रत्य जब विद्वान शाही दरबार में उपस्तित नहीं हुआ तो तेनाली राम बोले माहराज वह विद्वान अब नहीं आएगा वाद विवाद में हार जाने के भई से लगता है वह विजय नगर से पलायन कर चुका है रामा वाद विवाद के लिए लाई गई उन अनोखी पुस्तक के विशे में कुछ बताओ जिससे की हमें भी तो ग्यात हो कि ऐसी कौन सी पुस्तक है जिसे डर कर वह विद्वान भाग गया राजा नहीं पूछा महराज वास्तव में ऐसी कोई भी पुस्तक नहीं है मैंने ही उसका यह नाम रखा था तिलक्षता महिशा बंधन इसमें तिलक्षता का अर्थ है शीशम की सूखी लकडियां और महिशा बंधन का अर्थ है वह रसी जिससे भैसों को बांदा जाता है मेरे हाथ में वह गठर वास्तों में शीशम की सूखी लकडियों का था जो कि भैस को बांधने वाली रसी से बंदी थी उसे मैंने मलमल के कपड़े में इस तरह लपेट दिया था ताकि वे देखने में एक पुस्तक जैसी लगे लेकिन तेनाली रामा की बुद्धी मता को देखकर राजा वे दरबारे अपनी हसी रोकी नहीं पाए राजा ने प्रसन होकर रामा को धेर सारे पुरुसकार दिये और एक बार फिर रामा ने विजय नगर की इज़त उनका सम्मान और उनकी प्रतिष्ठा को बनाए रखा सो इस एपिसोड में तो बस इतना ही हम उमीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो एक छोटा सा प्रयास पसंद आया होगा अगर आप लोग भी तेनाली रामा के फैंस हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब की बिना कहीं न जाएं झाल तो हमारे चैनल न जाएं